हेलो दोस्तों, Job Profile यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। यदि आप लड़का है या लड़की है, महिला पुरुष जो भी फैक्ट्री में काम करना चाहते तो यहाँ पर आप सभी के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है। यहाँ पर अलग अलग पदों पे आपको काम दिलवाया जाएगा। तो कैसे आपको काम मिलेगी, कौन-कौन से लोकेशन है, सभी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। यदि आप भी जॉब ढूंढ रहे हैं, कोई नौकरी ढूंढ रहे हैं, प्राइवेट काम करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो बेल का आइकन है उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपका नाम, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, सिटी और स्टेट, ये तीन चार चीज़ें ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि यदि आपके नज़दीक में कोई वैकेंसी होगी तो उसकी इन्फॉर्मेशन हम आपको देंगे और आप वहाँ पर जॉब प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2021 में यदि आपको फैक्ट्री में जॉब करनी है तो ये वीडियो आप पूरा देखिएगा। तो चलिए अब बात करते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन से पोस्ट होने वाली है जिस पर आपको जॉब दिलवाई जाएगी। तो यहाँ पर मैनेजर का पोस्ट होने वाला है, सुपरवाइज़र का, हेल्पर, गार्ड, ऑफिस बॉय या गर्ल और सफाई कर्मी, साथ ही अन्य पदों पर भी यहाँ पर वैकेंसी निकल चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वैकेंसी के लिए लड़का और लड़की दोनों की ज़रूरत है, यानी मेल और फीमेल दोनों ही यहाँ पर काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर कोई भी ऐसा बाउंडेशन नहीं है। लेकिन हाँ, जो यहाँ पर लड़की की सैलरी होगी वो थोड़ी कम होती है, क्योंकि इसकी जो टाइमिंग होती है इसमें कि आपको सिर्फ छः घंटे ही ड्यूटी करना होता है, इसीलिए सैलरी भी थोड़ी कम होती है। बाकी जो लड़का का जॉब है इसमें आठ से दस घंटे की ड्यूटी होती है, या तो आप चाहे तो ओवर टाइम करके बारह या चौदह घंटे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर बात करते हैं जॉब डिटेल्स की कि जॉब किस टाइप का होने वाला है। तो यहाँ पर जॉब डिटेल्स में यानी कि आपको फैक्ट्री पर काम करना है। यहाँ पर आप नौकरी के लिए यहाँ पर आपको कांटेक्ट करना है। कैसे कांटेक्ट करना है, किस नंबर पे कांटेक्ट करना है, वो मैं आपको बताता हूँ। आगे मैं आपको वीडियो में नंबर भी देने वाला हूँ जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, काम के दौरान जो है याद रखने वाली बात जो है वो ये है कि आपको बहुत ही लगन और मेहनत से काम करना होगा, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है जो भी प्राइवेट कंपनी होती है वहाँ पर काम काफ़ी ज़्यादा करना पड़ता है, ये तो आप सभी को पता ही है। तो यहाँ पर और, और ईमानदार होना चाहिए और फैक्ट्री में आपको सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ मिलेगा, तो किसी भी तरह का आप कोई गलत काम करते हैं तो आप पकड़े जाएंगे और आपको कंपनी से निकाल दिया जाएगा। किसी भी तरह का नशा जो है आपको वर्किंग आवर में नहीं करना है, क्योंकि वहाँ पर जो फैक्ट्री होती है वहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी मशीनें होती है, यदि कुछ गड़बड़ी हो गई तो आपके ऊपर भी खतरा हो सकता है। उस जो अब बात करते हैं उम्र जो है अठारह से पैंतालीस के बीच होना चाहिए। आगे बात करेंगे कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट जो है वो आपके लिए ज़रूरी है। यहाँ काम की बात करें तो सिर्फ आठ घंटे आपको काम करना है, सुबह दस बजे से लेकर छः बजे तक, और आप चाहें तो ओवर टाइम कर सकते हैं। यहाँ पर सैलरी की बात की जाए तो यहाँ पर देखिए काम करने वाले लोगों की सैलरी जो है यहाँ पर हेल्पर बीस हज़ार रुपये, मैनेजर की सैलरी यहाँ पर पचास हज़ार रुपये होने वाली है, सुपरवाइज़र चालीस हज़ार रुपये, ऑफिस बॉयज या गर्ल जो ऑफिस में रहते हैं उसकी सैलरी अट्ठाईस हज़ार रुपये होने वाली है, और यहाँ पर गार्ड की सैलरी पंद्रह हज़ार रुपये होने वाली है।
जॉब के लोकेशन की बात करें तो यहाँ पर जॉब का लोकेशन दिल्ली, कोलकाता, हैदराबाद, सूरत, भोपाल, जयपुर, नोएडा और लखनऊ, इन जगहों पर आपको जॉब मिल सकती है। उसके बाद यहाँ पर देखिए काम के दौरान आपको जो है रहना, खाना और मेडिकल जो है नॉर्मल मेडिकल की सुविधा जो है आपको फ्री मिलेगी। साथ ही पीएफ भी आपको मिलेगा और पिकअप फैसिलिटी 50 किलोमीटर के अंदर। यदि आप फैक्ट्री से 50 किलोमीटर के अंदर आपका घर है और आप खुद घर पर ही रहना चाहते हैं तो आपको घर से ही पिक कर लिया जाएगा। ज़रूरी कागजात की बात करें कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए तो एक पहचान पत्र होना चाहिए, चाहे वो आधार कार्ड हो या किसी, किसी दूसरा भी पहचान पत्र हो सकता है। बैंक खाता होना ज़रूरी है और साथ ही शैक्षणिक योग्यता संबंधी प्रमाण पत्र, यदि आपने पढ़ाई लिखाई की है तो उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए और यदि आपके पास किसी भी काम करने का एक्सपीरियंस है तो उसका भी सर्टिफिकेट आप लगा सकते हैं। सैलरी की बात की जाए तो वेतन आपके खाते में हर महीने एक तारीख को दिए जाएंगे। एडवांस की ज़रूरत पड़ने पर आप एडवांस ले सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये है कि आप छः महीने कम से कम उस कंपनी में काम करना करेंगे तभी आपको एडवांस पैसे मिल सकता है। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ी बिल्कुल ज़ीरो है, कोई भी पैसा नहीं लगता है। सिलेक्शन प्रोसेस आपको सिर्फ इंटरव्यू के आधार पर ही सिलेक्शन हो जाएगी। आवेदन कैसे करना है तो यहाँ पर देखिए आवेदन करने के लिए आपको अपना नाम, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, साथ में आपका क्या एक्सपीरियंस है, ये चीज़ें और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, सिटी और स्टेट, ये दो तीन ये जो चीज़ें हैं ये आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए। और यहाँ पर जो मैं आपको नंबर दे रहा हूँ स्क्रीन पर, इसी नंबर पर आपको कांटेक्ट करना है। तो स्क्रीन पर जो आपको अभी नंबर दिख रही है इस पर आपको कांटेक्ट करना है। तो इस नंबर को आप नोट कर लीजिए और इस पर आप कांटेक्ट करेंगे। यदि आपको कांटेक्ट करने में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और साथ ही जॉब दिलवाने के नाम पर किसी व्यक्ति को एक भी रुपया नहीं देना है, ये बात आप लोग बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, क्योंकि यदि आपको कोई भी कॉल करता है, पैसे मांगता है या किसी भी तरह की पर्सनल जानकारी मांगता है तो वो आप नहीं दीजिएगा, क्योंकि इससे आपके साथ फ्रॉड होने की संभावना बढ़ जाती है। जैसे एटीएम कार्ड डिटेल्स वगैरह का जो जानकारी है वो नहीं देना है। जो भी जॉब आपको मेरे द्वारा प्रोवाइड की जाएगी वो इसी नंबर पे कॉल के रिप्लाई में, किसी भी दूसरे नंबर पे आपको कॉल करता है या कॉल आप करते हैं तो आप ये मानकर चलिए कि वो नंबर मेरा नहीं है। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। साथ ही कमेंट बॉक्स में यदि आप देखेंगे कि कुछ लोग जो है मेरे चैनल का नाम और मेरे चैनल का फ़ोटो लगाकर लोगों के कमेंट का रिप्लाई कर देते हैं, तो आपको एक चीज़ देखना होगा कमेंट बॉक्स में, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो हमारे चैनल के द्वारा आपको रिप्लाई किया जाएगा उसमें इस तरह का जो है यहाँ पर जो है ग्रीन कलर का बना होता है बैकग्राउंड, उसमें चैनल का नाम लिखा होता है। जबकि दूसरा अगर आदमी मेरे ही चैनल का सेम नेम बनाकर आपको कमेंट का रिप्लाई करता है तो उसका जो चैनल का जो वहाँ पर जो कलर है वो दूसरे टाइप का होता है। तो इससे जो है आप पता कर सकते हैं कि वो जो रिप्लाई है वो मेरे द्वारा किया गया है किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा।